अस्सलाम वालेकुम। SCERT Pune की जानिब से एक नया कोर्स इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है, ब्रिज कोर्स। ये ब्रिज कोर्स क्या है, कौन सी क्लास के लिए है, कितने दिन का होगा और इसमें क्या होगा, ये तमाम इंफॉर्मेशन हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो मैं Raoshan Zameer Qureshi, Nagar Parishad Urdu high school Anjangaon Surji, district Amravati, अपने इस चैनल E4U Activities में आपका इस्तकबाल करता हूं। अगर आपने अभी तक मेरा channel E4U Activities subscribe नहीं किया है तो please subscribe my channel, share with your friends. तो डियर फ्रेंड्स, SCERT Pune ने ब्रिज कोर्स ये इंट्रोड्यूस करवाने वाला है जिस पर अभी काम शुरू है। ब्रिज कोर्स के लिए जो है बहुत सारे टीचर्स की कमेटी तश्कील दी गई है जो इस कोर्स के सिलेबस पर काम कर रहे हैं। ब्रिज कोर्स इसलिए इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है कि जैसा कि आपको पता है कि डेढ़ साल से स्टूडेंट हमारी स्कूलों से दूर है, जिसकी वजह से उनका तालीमी नुकसान हुआ है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ऑनलाइन तालीम से नहीं जुड़ पाए हैं, जैसे पहली का बच्चा दूसरी में चला गया है बिना पहली पढ़े, पहली के सिलेबस में क्या था वो पढ़ नहीं पाया है, दूसरी वाला तीसरी में चला गया है बिना कोर्स पढ़े। अब जो बच्चे ऑनलाइन तालीम हासिल कर रहे थे उन्होंने तो बहुत सारी चीज़ों को सीखा है, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी ऐसे स्टूडेंट की है जो ऑनलाइन तालीम से नहीं जुड़ पाए, जिन्होंने पिछले प्रीवियस ईयर में सिलेबस क्या होता है इस चीज़ को नहीं समझ पाए। तो इसी चीज़ के लिए जो है SCERT ब्रिज कोर्स आपके सामने इंट्रोड्यूस करने वाला है। अब ये ब्रिज कोर्स जो है class second to eight standard के लिए होगा, मतलब दूसरी जमात से लेकर आठवीं जमात तक के स्टूडेंट को ये कोर्स करवाना कंपलसरी होगा, चाहे स्कूल गवर्नमेंट हो, सर, प्राइवेट हो, ग्रांटेड हो, नॉन ग्रांटेड हो, हर स्कूल में स्टूडेंट को ये कोर्स जो है तो करवाना कंपलसरी करार दिया जाएगा। अब जो है इस कोर्स के अंदर, ब्रिज कोर्स के अंदर जो है, चाहे आपकी स्कूल खुले या स्कूल ना खुले, अगर स्कूल खुलती है तो आपको स्कूल में वो सिखाना है उस कोर्स को, अगर स्कूलें नहीं खुलती है तो आपको ऑनलाइन के जरिए जो है ये कोर्स स्टूडेंट का कम, जो है तो कंप्लीट करवाना जरूरी है। तो ब्रिज कोर्स क्या है? ब्रिज कोर्स जो है तमाम मजामीन पर जो है मिलकर जो है अलग-अलग सेपरेट सेपरेट जो है उनके ब्रिज कोर्स को तश्कील दिया जा रहा है। मैथ के लिए, साइंस के लिए, सोशल साइंस के लिए जो है तो सेपरेटली जो है ये ब्रिज कोर्स बनाया जा रहा है। और महाराष्ट्र भर के जो है एक्सपर्ट टीचर्स की टीम इस कोर्स पर काम कर रही है और बहुत जल्द जो है ये कोर्स आप तक पहुंच जाएगा। स्कूलें स्टार्ट होने पर 45 दिन का ये कोर्स हर स्टूडेंट को कंप्लीट करवाना कंपलसरी करार दिया जाएगा। मतलब आपकी स्कूल स्टार्ट होती है, अब बच्चा फर्ज करो दूसरी का बच्चा प्रमोट होकर अब तीसरी क्लास में आया है, तो उस तीसरी क्लास के सिलेबस को स्टार्ट करने से पहले उस उन Students को, उन तमाम तुलबा को ये 45 दिन का ब्रिज कोर्स करवाना आपके लिए जरूरी है। अब ये ब्रिज कोर्स के अंदर होगा क्या? ब्रिज कोर्स के अंदर जैसे कि फर्ज कीजिए कि अगर बच्चा तीसरी क्लास में है तो उसे दूसरी क्लास के सिलेबस, सिर्फ किताबी सिलेबस ही नहीं बल्कि उसकी जो है तालीमी जो है तालीमी, ज़हनी और समाजी ये तरक्की पर बेस्ड जो है ये सिलेबस को तश्कील किया जा रहा है, ना सिर्फ किताबी बेस पर, ताकि उसका तालीमी फ़ायदा भी हो, उसके जहन की तरक्की भी हो और माशराती तौर पर भी हो, समाजी तौर पर भी जो है उसकी तरक्की हो सके। इस चीज़ को जहन में रखकर जो है ये 45 दिन के कोर्स को तैयार किया जा रहा है। अब इस कोर्स की ज़रूरत क्यों है? इस कोर्स की ज़रूरत इसलिए है तो जैसे कि आपको पता है कि डेढ़ साल से स्टूडेंट स्कूल से दूर है, अब उनको उनके अंदर जो है तालीम का, एजुकेशन का, स्कूल का इंटरेस्ट पैदा हो, उनका जो बेसिक नहीं बन पाया है वो बेसिक क्लियर हो, वो जो है पिछले साल उनकी किताबें जो नहीं पढ़ पाए हैं, जो कोर्स नहीं पढ़ पाए हैं, उनका जहन जो तरक्की नहीं कर पाया है वो उनकी जो है तरक्की हो, वो सारी चीज़ों को वो सीखे, प्रीवियस ईयर के तमाम सिलेबस को वो सीख सके, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है उसको वो समझ सके और उसके बाद जो है इस साल का वो अपना कोर्स स्टार्ट करे ताकि उनको इस साल के कोर्स में किसी किस्म की परेशानी ना जाए। एक छोटी सी एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं, जैसे फर्ज करो अगर बच्चा पहली क्लास का बच्चा दूसरी क्लास में आया है, अगर वो पहली क्लास के अंदर उसको फर्ज करो जमा और वज़ा ही सिखाया जाता है और दूसरी क्लास के अंदर उसको ज़रब और तकसीम सिखाई जाती है। अब जब पहली से प्रमोट होकर डायरेक्ट वो सेकंड क्लास में आ रहा है तो उसने जमा और वज़ा नहीं सीखा है, और अगर हम डायरेक्टली तीसरे क्लास का कोर्स स्टार्ट कर देते हैं और उसको ज़रब और तकसीम सिखा देते हैं तो वो जमा और वज़ा नहीं सीख पाएगा। इसलिए उसका तालीमी नुकसान ना हो और वो पिछले साल की इंपॉर्टेंट चीज़ों को, बेसिक को सीख सके, इसीलिए जो है ये 45 दिन के ब्रिज कोर्स को आपके सामने इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है। और इस कोर्स को जो है बनाने का मकसद ये है कि स्टूडेंट का तालीमी नुकसान से उसको बचाया जा सके और पिछले साल जो उसका नुकसान हुआ था उसको किसी हद तक जो है कवर करने की कोशिश की जा सके। तो अगर बच्चा आठवीं क्लास में है तो उसका सातवीं पर बेस जो है ब्रिज कोर्स बनाया जाएगा और 45 दिन के इस कोर्स को हर स्कूल को अपने स्टूडेंट से कंप्लीट करवाना जरूरी होगा। उसके अलावा स्टूडेंट टीचर्स की ये जिम्मेदारी है कि बच्चों को जो है तो चाशनी करें, उनको चेक करें कि अभी उनके जहन की सलाहियत क्या है।
क्योंकि डेढ़ साल से बहुत सारे स्टूडेंट जो है जिन्होंने बिल्कुल किसी किस्म से तालीम की तरफ ध्यान नहीं दिया है, ऐसे बच्चों पर टीचर्स को ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। इस ब्रिज कोर्स के ज़रिए उन टीचर्स को इसके लिए आसानी जाएगी, उन टीचर्स के लिए उन स्टूडेंट्स को पढ़ाने में आसानी जाएगी जो बिल्कुल ही ऑनलाइन तालीम से दूर थे, और उनकी जहनी सलाहियत भी परवान चढ़ेगी, उनकी जो है, अ, तालीमी नुकसान से वो बच पाएंगे। इसीलिए जो है SCERT ने ये ब्रिज कोर्स आपके सामने इंट्रोड्यूस करवाने वाला है और इंशाल्लाह बहुत जल्द ये कोर्स आपके सामने आ जाएगा। तो तमाम स्कूल जो है इस कोर्स के लिए तैयार रहे, प्रिपेयर्ड रहे और हर स्कूल जो है इसी कोर्स के जरिए 45 दिन के इस कोर्स के जरिए अपनी तालीमी साल का आगाज करे, ऐसा SCERT को उम्मीद है और एजुकेशन डिपार्टमेंट को आपसे उम्मीद है। तो उम्मीद है कि आपके समझ में आया होगा कि ये ब्रिज कोर्स क्या है, इसे करवाना क्यों ज़रूरी है और इसका फ़ायदा क्या है। तो इंशाल्लाह आप तमाम इस बातों पर अमल करेंगे और जैसे ही ब्रिज कोर्स से रिलेटेड और कोई इंफॉर्मेशन आती है स्पेशली English Subject के लिए, तो उसका वीडियो लेकर मैं आपके सामने हाजिर होगा। तब तक आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई सवाल है तो आप इस वीडियो के कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो क्लास 8 9 10 English Subject के लिए जरूर सब्सक्राइब करें E4U Activities। बने रहे मेरे साथ, देखते रहे मेरा चैनल E4U Activities। Thank you very much.